मानते हैं कि हमारा रावण पूर्वज है, हम उनके परिवार वाले हैं। हम जो रावण का दहन नहीं देखते हैं उनको, और दहन होने के बाद जो है हम स्नान करते हैं। दकुसरम जद्भूतम यच्छ भाव्यम उतामृतत्वस्येशानो जलन्नेनातिरोहाति है। और ये भी शिव भक्त है, इनको महासती में माना गया है।
जी।
इनके दर्शन मात्र से पाप नाश हो जाते हैं और मोक्ष प्राप्ति हो जाती है।
आप देख रहे हैं हरियाणा छत्तीस live, छत्तीस बिरादरी की आवाज़।
भाई सबसे पहले तो सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मैं आशीष सांगवान Haryana 36 live पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज दशहरा का अवसर है और जो है ये त्यौहार पूरे देश में मनाया जाता है और इस त्यौहार पे भगवान श्री राम की पूजा होती है। और वहीं कुछ स्थान ऐसे हैं देश में, सात जगह ऐसी हैं जहाँ पे राम को छोड़ के रावण की पूजा होती है। अभी मैं बताऊं, मेरी लोकेशन जो है राजस्थान की जो जोधपुर सिटी है वहाँ हम मौजूद हैं और एकमात्र सबसे बड़ा मंदिर ऐसा है जहाँ पे रावण की पूजा होती है। तो मंदिर भी दिखाएंगे और जो मंदिर के पुजारी हैं, पंडित जी हैं, उनसे भी बातचीत करवाएंगे और इस बारे में भी पता करेंगे कि रावण की पूजा क्यों होती है, क्योंकि ये लोग ये बोलते हैं कि हम उनके रावण हमारे पूर्वज हैं, कुछ ऐसा भी इनका मानना है। तो सबसे पहले अगर मैं आपको मंदिर दिखाना चाहूँ तो कैमरे के पीछे जो है वो आप मेरे ये मंदिर देख रहे हो, जो रावण का मंदिर है, बड़ी सारी जो है वो मूर्ति रावण की यहाँ पे स्थापित है। और इस बारे में इनसे चर्चा करेंगे कि रावण की जो पूजा है वो ये लोग क्यों करते हैं और ये जो प्रतिमा है उसके बारे में भी इनसे चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो पंडित जी बहुत बहुत स्वागत है आपका Haryana 36 live पर। जी
मैं कमलेश कुमार दवे, गोत्र गोदा,
जी, हम्म
हमारे पूर्वज
हम्म
रावण को मानते हैं।
जी,
कारण क्या है कि जब रावण का विवाह हुआ था उस समय हम रावण के साथ मंडोर आए थे और मंडोर आने के बाद उन्होंने मंदोदरी से विवाह करके यहाँ से पुष्प पुष्पक विमान पे वापस चले गए और हम यहाँ रह गए।
हम्म अच्छा, हम्म अच्छा, हम्म
उनके बाद मंडोर समाप्त हो गया किला और हम जोधपुर के किले के तटी तलहटी में आके बस गए।
जी, बस गए।
और तलहटी के अंदर करीबन सौ परिवार ऐसे हैं जो रावण के पूर्वज है, मानते हैं कि हमारा रावण पूर्वज है, हम उनके परिवार वाले हैं।
हम्म पूर्व जी,
ऐसे तो क्या है, रावण जो है रामचंद्र जी ने उनको जो है अत्याचार के लिए समाप्त किया था, बुराई के लिए, मगर उनकी जो अच्छाइयाँ हैं हमारे नज़र में, उनके हिसाब से हम उनको हमारा लोक देवता मानते हैं और लोक देवता के हिसाब से हम उनकी पूजा करते हैं।
हम्म, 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 जी। जी।
यूँ जो हम जो है श्रीमाली ब्राह्मण जो है ये द्रविड़ है, आर्य नहीं है।
जी।
और हम दक्षिण से चला के इस उत्तरी भारत की तरफ जो है आगे, वो हमारे पुरुष कैसे आए, कोई कारण के हिसाब से आगे यहाँ यहाँ आके बस गए थे रावण के साथ आके।
हम्म, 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 हम्म,
और उसके बाद में क्या हुआ कि हमने देखा कि हमारे लोक देवता जो है नहीं है, इसके कारण हमने इनकी मूर्ति बनाई।
जी।
और मूर्ति ओसिया में चूना राम ने बनवाई थी, कारीगर चूना राम था, जो करीबन डेढ़ हज़ार किलो की मूर्ति है और एक ही पत्थर में है।
हम्म, जी। हम्म, जी।
उसके पास जो है एक मूर्ति जो है दस सर की है, जो संगमरमर पे बनी हुई है।
हम्म, जी।
हम जो है इसकी पूजा क्यों करते हैं ये मैं आपको उल्लेख कर रहा हूँ, बता रहा हूँ।
हम्म, जी। जी, जी, जी।
कारण क्या है कि इसके अंदर जो गुण है, सबसे बड़ा गुण तो ये बलिष्ठ था, ये त्रिलोकीनाथ था, आकाश पाताल और पृथ्वी का मालिक था।
हम्म, जी। हम्म,
मालिक का मतलब उस पर अपना शासन था इसका।
जी।
जैसे यह जो है सशरीर शरीर मंगल ग्रह पे जाता था।
हम्म, जी, जी, जी।
और कारण क्या हुआ कि जो ग्रह है वो ब्रह्मांड के अंदर जो है विचरित करते थे, भ्रमण करते थे अपने स्वेच्छानुसार।
हम्म, हम्म, जी।
उन्होंने मतलब रावण ने इनको गतियों को बांधा।
अच्छा।
जैसे सूर्य है एक राशि से दूसरी राशि पर जाता है तो एक महीने से ही तू जा सकता है।
हम्म, हम्म,
मंगल डेढ़ महीने से, शनि को कहा कि ढाई साल के बाद में तू दूसरी राशि बदलेगा।
जी।
इस प्रकार उन्होंने ये कार्य किया।
जी, जी।
तीसरा ये वेदज्ञ था, सभी वेदों में निपुण था।
हम्म, हम्म,
चौथा ब्रह्मा यहाँ इनके यहाँ जाके जो है वेद पढ़, पढ़, पढ़ते थे।
जी।
और रावण जो इतना बलिष्ठ था कि सबसे पहले इसने शिव को ही ललकारा कि आप मेरे से युद्ध कर लो।
हम्म, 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 हम्म,
युद्ध में हार गया रावण।
अच्छा।
और उन्होंने रावण ने अपना जो गुरु है वो शिव को बना दिया।
हम्म,
और शिव ने इनको कई तरह की विद्याएं और आशीर्वाद दिया।
हम्म, जी।
और चतुर एक पुस्तक के अंदर पूरा इसका उल्लेख आया हुआ है। वयम रक्षा में पुस्तक है चतुर्सेन की।
हम्म,
चतुर्सेन की वयम रक्षा पुस्तक के अंदर रावण का पूर्ण विवरण दिया गया है कि रावण कौन था, कैसा था, राजा कैसे बना, स्वर्णकाल कैसे था, इस प्रकार।
जी। जी।
और दूसरा ये संगीतज्ञ था, अच्छा।
हम्म,
तीसरा जो है बलिष्ठ था।
हम्म,
चौथा जो जानकार था अपने मंत्रों के अंदर, ऐसा जानकार न तो उत्पन्न हुआ है न होगा।
हम्म, जी।
दूसरी बात ये थी कि इसको ये भविष्यवक्ता भी था।
हम्म,
जो ज्योतिष है, ज्योतिष के अंदर जो उत्पन्न करते हैं, लंकोदय को बोलते हैं, वो भी ज्योतिष इसने जो है गणित जो है बनाई थी।
हम्म, हम्म, जी।
इस प्रकार कई विषयों के अंदर ये जानकार था।
हम्म।
और हवाई जहाज जो है प्लेन बनाने का भी जानकार था ये।
हम्म। अच्छा।
हाँ, जब आप सोचो कितना जानकार था।
जी जी।
हम उनके गुणों को और उनके वंशज होने के नाते, अब वंशज में जरूरी नहीं कि हम पुत्र हो, उनके बुआ है, काका है, मामा, जो लंका के अंदर सभी तो मृत्यु हुई नहीं थी और उनके अंदर जो बच गए थे बच्चे, उन बच्चों से बच्चे हम जो पैदा हुए उसे मानते हैं और यहाँ मूर्ति स्थापित करके आज दिन तक उनकी पूजा करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
2008 के अंदर ये मूर्ति लगाई गई थी। जो है मुग्धल गोत्री है हम, और ये हमारे गोत्र का था। यूँ तो पुलिस पुलिस गोत्र का कहलाता है रावण, और इतने मुग्धल पुलिस तो है, इसके दादा का नाम था, इसलिए वो गोत्र इसका पड़ गया।
क्या क्या गोत्र बताया जी आपने?
और मुदगल गोत्र।
मुदगिल गोत्र।
मुदगल गोत्र।
रावण का जो है मुदगिल गोत्र था।
मुदगल गोत्र हम मानते हैं। यूँ तो ये पुलिस ऋषि का पुत्र था और विश्रवा का बेटा था।
जी।
पुलिस ऋषि होने से पुलिस गोत्र इसको मानते हैं, पर हम क्या है कि इनके जो है दूर के रिश्तेदार या नज़दीक रिश्तेदार थे, तो हम मुदगल ऋषि थे, और मुदगल ऋषि जो हमारा कुल अपना ऋषि है वो भी इनके यही था, समकक्ष था, और वहाँ इनको जो है इनके वहाँ लंका में ही रहते थे और उसके कारण नज़दीकी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा, हमारे सिरमानी समाज के अंदर जो है विवाह के बाद त्रिजट टिष्टा की पूजा होती है।
हम्म।
त्रिजटा का अपभ्रंश टिष्टा बन गया, नुनु देवी की पूजा होती है। इसका मतलब यह है कि हम बहुत नज़दीकी इनके रिश्तेदार है, इसलिए आज दिन तक पूजा होती है।
आठ दिन तक पूजा
न, नहीं, नज़दीकी रिश्तेदार रिश्तेदार होने के कारण हम जो है उसकी पूजा करते हैं त्रिजटा की।
जी। अच्छा।
और विवाह में यदि त्रिजटा की पूजा नहीं करता है तो उसकी जो बच्ची है वो मृत्यु के बाद भी उसके पिता को उसकी पूजा करनी पड़ती है।
हम्म। अच्छा।
इतना मतलब कठोर पूजा है इसकी।
जी। अच्छा पंडित जी, एक बात एक बात और भी अगर हम पूछना चाहें, आज के दिन पूरे देश में रावण का दहन होता है, तो क्या जोधपुर में भी रावण का दहन होगा?
रावण का दहन जोधपुर में आज से नहीं, सैकड़ों सालों से दहन चलता है।
अच्छा।
और हम यहाँ मूर्ति लगाने के बाद उससे पहले भी हम जो रावण का दहन नहीं देखते हैं उनको, और दहन होने के बाद जो है हम स्नान करते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, आप जो जैसे उसको दहन होता है रावण का, जब दहन होता है उसमें शामिल नहीं होते हो?
हाँ, दहन में शामिल नहीं होते हैं, और दहन होने के बाद हम स्नान करते हैं, यज्ञोपवीत बदलते हैं, उसके बाद में रावण की पूजा करते हैं, शिव की पूजा करते हैं, और उनके बाद प्रसाद चढ़ाते हैं, उनको भोग लगाते हैं, उनके बाद हम भोजन करते हैं।
हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म।
बाकी दिन भर जो है शोक मनाते हैं इसका।
उसके बाद शोक मनाते हैं।
हाँ, आंतरिक शोक मनाते हैं उनका, आंतरिक शोक मनाते
जी जी जी। आंतरिक शोक मनाते हैं। अच्छा, जो मंदिर है जी, इसको एक बार दिखाना चाहेंगे कि जो मंदिर है, आ, मंदिर भी अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, जो आ, पूरा मंदिर का व्यू है वो मैं आपको दिखाऊंगा।
हैं।
पंडित जी भी हमारे साथ हैं। तो इस मंदिर की क्या कुछ विशेषताएं हैं जी?
इस मंदिर की विशेषता यह है कि जब से इस मंदिर का निर्माण हुआ है, हजारों दर्शन दर्शनार्थी दर्शन करने के लिए आते हैं।
और हर दिन कोई ना कोई आदमी आता रहता है बारह महीना में, और उनको दर्शन मात्र से, जैसे कोई विद्यार्थी है तो अपनी बुद्धि तीव्र करने के लिए आता है, संगीतज्ञ आता है तो दर्शन से उसका संगीत आगे बढ़ता है, पहलवान आता है तो देखकर उसकी जो है शरीर में स्फूर्ति ज़्यादा बढ़ती है।
हम्म हम्म अच्छा। जी।
और इस प्रकार वेद पढ़ने वाले भी बच्चे आते हैं और अलग-अलग जो है विषयों के हिसाब से इनके दर्शन करते हैं।
हम्म हम्म।
और हम जो है नित्य पूजा करते हैं और श्राद्ध के अंदर तर्पण और पिंडदान भी करते हैं,
आपका कहना ये अगर कोई भी व्यक्ति आता है यहाँ पे कुछ भी मांगता है तो वो सौ परसेंट उसको फल मिलेगा।
उसको उसको प्राप्त होता है।
जी। अच्छा, एक बार मंदिर दिखाएं मंदिर।
मंदिर देखा
जी। अच्छा, जो मंदिर है एक बार जो यहाँ पे जोधपुर में मैं मौजूद हूँ, जो मेहरानगढ़ का किला है वहाँ पे जो है हनुमान इसका रावण का जो मंदिर है। और पहली मूर्ति बता रहे थे जी आप, किस टाइप की मूर्ति बता रहे थे?
हाँ, ये हिंदुस्तान के पहली मूर्ति है जो शिव को दर, अपना विशेष करती हुई है। शिव भक्त के अनुसार ये मूर्ति बनाई गई है।
अच्छा, वैसे कौन कौन सी मूर्ति है वैसे जो सात आठ जगह है देश में?
सात आठ जगह मेरे को तो एक तो राजस्थान में जोधपुर में है, एक कानपुर में है, एक दो बाहर भी है कहीं।
हम्म। अच्छा, बाहर भी, लेकिन पहली ऐसी मूर्ति है जो कि शिव भक्त के अनुसार है।
हाँ, शिव भक्त के अनुसार।
जी। तो वो भी मैं जो है आपको दिखाना चाहूँगा कि ये जो मंदिर है इसकी क्या कुछ खास विशेषताएं हैं, क्योंकि रावण का जो ये मंदिर है और आज जो है पूरा देश श्री राम की पूजा करता है और रावण का दहन करता है। वहीं इन ये जो पंडित जी हैं इनका ये कहना कि हम जो है रावण का जो दहन होता है उसको हम नहीं देखते हैं और उस दहन के बाद हम जो है स्नान भी करते हैं। सबसे पहले अगर मैं मंदिर दिखाना चाहूँ तो ये रावण रावण का मंदिर है और इस पर आप देखना चाहोगे तो काफ़ी बड़ी मूर्ति जो है वो है ये। और मन, अगर देखना चाहे तो शिवलिंग की जो, क्योंकि शिव भक्त माने जाते हैं, रावण को बहुत बड़ा शिव भक्त माना जाता है, तो शिवलिंग पे जल अर्पित कर रहे हैं जी ये।
हाँ जल, हाँ जल शिव पे जल अर्पित करते हुए बताए गए हैं और हम पूजा करते हुए।
जी जी। अच्छा, इसकी पूजा आप वैसे डेली आरती वारती डेली रूटीन में होती है?
हाँ, डेली डेली होती है, डेली होती है।
डेली होती है। अच्छा, अभी का टाइमिंग क्या कुछ है जी आरती पूजा?
अभी जो है पूजा कर रहे हैं और वो अपने रुद्री पाठ से पूजा करते हैं इसको, रुद्रा रुद्राष्टई से, जो हम यहाँ हम आपको भी इसको बता देते हैं।
हम्म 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 हम्म। जी जी। जोधपुर में अभी जो रावण का मंदिर है वहाँ पे हम मौजूद हैं। एकमात्र ऐसी मूर्ति है जहाँ पे रावण जो है शिवलिंग पे जो है वो जल चढ़ाते हुए की मूर्ति यहाँ पे अगर आप देखना चाहोगे, पीछे जो पंडित जी हैं वो यहाँ पे पूजा अर्चना करते हैं और वो हमें बताएंगे कि जो पूजा अर्चना होती है वो किस प्रकार से और कैसे इनकी पूजा अर्चना की जाती है। जी बताएं।
हरि ओम सहस्रशीर्षाम्बोरुक धीरे सपुरुक सहस्राक्ष सहस्रपाक सभूमिगुं सर्वतिस्पृत्वा तिष्ठद्दशाङ्गुलं पुरुष एवे दगुं सर्वं जद्भूतं यच्च भाव्यम् उतामृतत्वस्येशानो जदन्नेनातिरोहति। एतावा नस्य महिमा तो जायाश्च पुरुषा आदो शिवसवा भूता नित्रिपादस्यामृतं देवी त्रिपादूर्ध्व उदयत् पुरुषा पादो हेया भवत् पुनः ततो विक्वं विक्रामसा न सने अभि ततो विराडजा यत विराजो अधिपुरुषा स जातो अतिरिच्य तपस्या भूमिमतो पुरात्।
तो ये जो है यहाँ पे हमने आपको दिखाया कि जो रावण की जो पूजा होती है वो किस प्रकार से होती है। जो महारानी मंदोदरी थी उसका जो अगर मैं यहाँ पे प्रतिमा दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे उनकी भी जो है वो प्रतिमा स्थापित है। एक बार मैं पूरा जो है इस साइड करके जो महारानी मंदोदरी है उसकी प्रतिमा एक बार मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए जो अभी कैमरे में आप जो मेरे साथ फ्रेम में देख रहे हैं वो महारानी मंदोदरी की जो प्रतिमा है वो है, और पीछे हमने दिखाई कि रावण की जो प्रतिमा थी। अच्छा जी, इसके बारे में क्या कुछ इन्फॉर्मेशन है वो एक बार ज़रूर बताएं पंडित जी।
ये रावण की पत्नी मंदोदरी है और ये भी शिव भक्त है।
जी
इनको माँ सती में माना गया है। इनके दर्शन मात्र से पाप नाश हो जाते हैं और मोक्ष प्राप्ति हो जाती है।
हो जाए।
और ये भी शिव भक्त है और हाथ में शिव लिए हुए हैं, शिवलिंग लिए हुए हैं और अपने महाराजा रावण के बिल्कुल सामने नब्बे नब्बे डिग्री पे बैठे हैं।
हम्म। अच्छा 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 जी जी, ये भी खास बात है जो देखने वाली है कि मतलब उनका जो मंदिर है उसके बिल्कुल सामने है, ये नाइन्टी डिग्री पे है।
ये खास बात है, सामने मंदिर है और ट्वेंटी फोर आवर्स आप आपस में सामने देखते हैं और शिव की पूजा करते हैं।
जी जी, बहुत बहुत बड़ी बात है।
और ऐसा ऐसी कहीं आपको प्रतिमा बिल्कुल सामने नहीं मिलेगी कहीं पर भी।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, इसका कारण क्या है जी जो 90 डिग्री पे आप बता रहे हो जो प्रतिमा है रावण की और जो मंदोदरी जी हैं?
ये ये दोनों ही अपने आमने सामने बैठ के शिव की पूजा किया करती थी पहले, और उनकी पूजा से इन दोनों को ये पूजा करती इनको लाभ होता था, क्योंकि अर्धांगिनी होती है, आधा फल प्राप्त होता है।
अच्छा, पहले। जी जी। हम्म हम्म। जी।
ये भी शिव भक्ति और वो भी शिव भक्त है।
जी जी जी।
इस प्रकार दोनों के जो पूजा का फल है वो एकदम दुगुना दुगना हो जाता था।
भाई हमने आपको दिखाया जो रावण की जो प्रतिमा थी वो हमने दिखाई। पूरा देश जो है वो आज रावण का दहन करेगा। वहीं जो यहाँ के जो कुछ स्थानीय जो पंडित जी हैं उनका ये कहना है कि रावण जो है वो उनके पूर्वज हैं तो वो उनकी जो है पूजा करते हैं, उनकी अर्चना करते हैं। फ़िलहाल जो है हम मौजूद हैं मेहरानगढ़ का जो किला है उसकी चोटी के ऊपर एक मंदिर है, रावण का जो मंदिर है। पीछे मैं अगर दिखाना चाहूँ तो काफ़ी सारा बड़ा शिवलिंग है, ऊपर जो है नाग की फ़ोटो यहाँ पे, प्रतिमा यहाँ पे भी है। और ये जो मंदिर हमने दिखाया आपको, और भी ऐसी ऐसी वीडियो आपके साथ लेके आते रहेंगे। तब तक के लिए आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, इसका जो बेल आइकन है वो बेल आइकन भी दबा ले। नमस्कार, मैं आशीष सांगवान, Haryana 36 live, जोधपुर, राजस्थान। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय गौ माता, जय जवान, जय किसान। धन्यवाद।
पल पल की अपडेट के लिए Haryana 36 live चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।